हापुड़ में विद्युत विभाग का नया कारनामा सामने आया है, जहाँ विद्युत विभाग ने एक मजदूर के घर एक महीने का बिल लगभग तिहत्तर लाख रुपए से भी अधिक का भेज दिया है। दरअसल संजय मोहल्ला अयोध्यापुरी में रहता है। वो एक हलवाई के यहाँ मजदूरी का काम करता है। संजय की माने तो विद्युत विभाग की तरफ से उसके घर पर तिहत्तर लाख सैतालीस हजार पांच सौ बासठ रुपए का बिल भेज दिया गया। जब मजदूर संजय काम करके शाम को अपने घर पहुंचा तो बिल देखकर संजय और उसके परिवार के होश उड़ गए, जिसके बाद संजय तिहत्तर लाख से भी अधिक के बिल को लेकर विद्युत विभाग के अधिकारियों के पास पहुंचा, लेकिन उसको अधिकारियों के पास से सिर्फ आश्वासन ही मिला।
बिल साढ़े तिहत्तर लाख रुपए का आया जी। हाँ पिछली बार चौदह सौ महीने चौदह सौ रुपये का चौदह सौ रुपये जमा कराए थे। उसके बाद आया अब ये। जबकि हम दो तीन महीने से मकान में नहीं है, मकान बना हमारा। तो कहाँ से इतनी रीडिंग हो गई?
तो अधिकारी के पास गए थे आप?
हाँ जी, जेई के पास गए थे कल हाइडिल में।
जी।
उन्होंने कह दिया हम तुम्हारे घर आएंगे। अभी अभी तक तो कोई आया नहीं है।
तो अभी तक तो सुनवाई नहीं हो रही
सुनवाई नहीं हो रही कुछ भी।
वहीं संजय के परिवार वालों का कहना है कि वो पिछले कई दिनों से विद्युत विभाग के दफ्तर के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही।
तो क्या मामला आपके बिल वाला है?
बिल में गड़बड़ कर रखा है जी, हमारा बिल बहुत बहुत ज़्यादा भेज रखा है जी। तिहत्तर लाख मतलब साढ़े तिहत्तर लाख का बिल भेज रखा है जी। बताओ गरीब आदमी हम कहाँ से जमा करेंगे इसे? हमारा आदमी मजदूरी मजदूरी करते हैं। हलवाई की हलवाई की कारीगर मतलब मजदूरी पर जाते हैं जी। अब इस बिल को हम कैसे जमा करें ये बताओ।
तो कितने महीने का बिल आता है?
बिल एक महीने का है जी, पिछले महीने मैंने बिल फाइनल करा था जी। और मकान में काम हो रहा है, मकान में हम किराए पे रहे हैं, हमने दो महीने, तीन महीने हमने किराए पे भी किराया दिया है, वहीं बिल भी दिया है तो यहाँ जब हम रहे नहीं तो हम हमारा बिल कहाँ से बना? रीडिंग कहाँ से बनेगी हमारी ज़्यादा?
फिलहाल विद्युत विभाग का कोई भी अधिकारी मामले में कुछ भी नहीं बोल रहा है, लेकिन विद्युत विभाग द्वारा मजदूर के घर भेजा गया तिहत्तर लाख रुपए का बिल जिले में चर्चा का विषय बना हुआ है। अब देखना यह होगा कि विद्युत विभाग के अधिकारी अपनी कुंभकर्णी नींद से कब जागेंगे और कब तक पीड़ित का बिल सही हो पाएगा। हापुड़ से नदीम अहमद की रिपोर्ट।